तो राम राम भाई सभी भाइयों को आज अपने चैनल पे दोबारा से स्कॉर्पियन को लेके आ चुके हैं। अब भाई इतने साल बाद मतलब इतने साल तो नहीं, पर एक डेढ़ साल बाद दोबारा से स्कॉर्पियन ले आए। तो भाई इसका एक कारण है, ये अपना जेड एट एल जो लेटेस्ट अपडेटेड वाला वर्जन है, वो वाला है। और जेड एट एल का जो है ना अभी जैसे आप देखोगे यूट्यूब पे तो जेड एट स्लेट आ रहा है मतलब प्रॉपरली जेड एट की पूरी मतलब अच्छे से इंफॉर्मेशन नहीं है कि अच्छे से क्या क्या बढ़ा है। तो आज मैं सारी चीज़ें बताऊँगा इसमें अच्छे से क्या क्या बढ़ा है। तो पहले सबसे पहले फ्रंट पे आ जाऊँ तो मतलब पूरे देखते चलेंगे गाड़ी की क्या पुराना है और क्या नया है। तो जैसे फ्रंट में आ रहा है तो यहाँ पर आपको कैमरा मिल जाएगा ऐसे महिंद्रा के लोगों के नीचे। और नॉर्मल आपको ग्रिल अभी आपको पियानो ब्लैक फिनिश में नहीं आई है, नॉर्मल ही है रगेड वाली। यहाँ पर आपको ऐसे ग्रिल मिल जाएगी नीचे वाली। या आपके प्रोजेक्टर हो जाएंगे यहाँ पर डीआरएल के साथ और यहाँ पर आपकी हेडलाइट हो गई विद प्रोजेक्टर एंड एक नॉर्मल। सेम ये आपका पुराना वाला है, ब्लैक कलर में गाड़ी है। और अगर मैं इसकी बात बताऊँ तो ये अपनी automatic वाली है, तो इसमें आपको 18 इंचज़ का अलॉय मिलेंगे। और जो ओनर है उन्होंने टायर साइज़ भी अपग्रेड करा रखा है। दस एम एम का टायर, दस बीस एम एम का टायर साइज़ अपग्रेड है, जो कि ये two sixty five sixty R eighteen है। और automatic में आर एटीन अलॉय मिलते हैं। तो मतलब टायर साइज़ भी बड़ा हो गया और अलॉय भी बड़े हैं। जैसे आपने नॉर्मली ना छोटे अलॉय देखे होंगे, क्योंकि जेड एट एल में ही बड़े अलॉय आते हैं। बाकी अगर automatic कोई और वेरिएंट लोगे तो उसमें सत्रह इंची के ही आते हैं। तो मतलब ये काफ़ी बड़ी लग रही है इन अलॉय के साथ, और टायर साइज़ भी अपग्रेड हो गया तो फिर भी। तो भाई साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर अगर हम टायर तो मैंने आपको बता दिया नॉर्मल ही है। यहाँ पर आपको सिक्वेंशियल मिल जाएंगे, आपके इंडिकेटर फोल्ड एंड अनफोल्ड आपके मिरर मिलेंगे। बाकी इस साइड आपको रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलेगा, ये चीज़ आपकी कम कर दी गई है। आपके पुराने जेड एट एल में आपको मिल जाता था petrol में, ये petrol varient है तो petrol में आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता था, इसमें नहीं मिला। अगर हम इस साइड की बात करें तो ये आपको क्रोम डोर हैंडल्स मिलेंगे जो कि नॉर्मल है। यहाँ पर आपको टच ओपन एंड क्लोज मिल जाएगा, फ्यूल ओपनर। और पीछे की साइड बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा रिक्वेस्ट सेंसर। पीछे से सेम है, आपको वॉशर फ्लूइड सेम यहीं से ही आता है, वाइपर मिल जाएगा, डिफॉगर मिल जाएगा। यहाँ पर स्कॉर्पियन की बेसिंग हो जाएगी और यहाँ पर आपका लोगो आ गया। और ये छोटा सा कैमरा होगा। अगर हम मिरर के नीचे कैमरे की बात करें तो भाई इसमें एडास आया नहीं, तो सेम आपको मिरर के नीचे भी कैमरा नहीं मिलेगा। इसमें एडास का अपग्रेड नहीं हुआ है, जबकि इसमें काफ़ी सारे लग्जरी फीचर्स आए हैं, बट एडास का नहीं करा इसमें अपग्रेड अभी। तो ये कुछ इसका पीछे का व्यू है। यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा। अगर हम इस साइड प्रोफाइल से आए तो ये आपको जेड एट वेरिएंट है, तो आपको क्रोम तो मिल ही जाएंगे, बाकी डोर हैंडल्स भी मिल जाएंगे। और इसमें पीपीएफ भी हो रखे है अभी, तो मतलब ब्लैक कार पे तो नीडी है, नीडेड ही है पीपीएफ। और ऐसी कुछ आपकी साइड प्रोफाइल हो जाएगी। तो ये भी सेम है पुरानी वाली से, बट हाँ इसमें इस साइड आपको देखो रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएगा, जो कि उस साइड नहीं मिलेगा, तो ये इस वाले में कम कर दिया। अगर हम अंदर से आए तो तो भाई ऐसे कुछ इसकी स्टार्टिंग होती है, जो कि नॉर्मल पुरानी वाली है। और मैं अपनी सीट पीछे एडजस्ट कर लेता हूँ तो आपको ऑटोमेटिक सीट्स मिल जाएगी। और अगर हम लेफ़्ट साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको नहीं मिलेगी, यहाँ पर अभी आपकी नॉर्मली है। तो एक बार गाड़ी को ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसा है, एक बार मैं डिस्प्ले का अगर फीचर देखूँ, अगर इसमें कुछ बढ़ाया है तो। एक सेकेंड, इसकी अभी स्टार्टिंग होगी। हाँ तो भाई यहाँ पर आपको fuel digital vehicle navigation settings, और मैं सेटिंग्स में देखूँ अगर कुछ चेंज कराओ तो जैसे कि इल्यूमिनेशन और सब चीज़ें, तो भाई यहाँ पर कुछ नहीं आया, सब अपना पुराना वाला है डिस्प्ले में। यहाँ अगर अगर मैं बात करूँ तो आपको ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाएगा, ये भी नॉर्मल पुराना वाला है। बट यहाँ पर आपको जो चीज़ चेंज मिलेगी, यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश आई फिनिश आएगी, जो कि पुराने वेरिएंट में ग्लॉसी फिनिश नहीं आती थी। और मतलब काफ़ी बंदों ने कराई थी तो महिंद्रा के पास भी बात पता चल गई कि इसमें ग्लॉसी करके ही दे दो, तो ये ग्लॉसी मिल जाएगा आपको। ये सिल्वर यहाँ पर हो गया साइड में, ऐसा सिल्वर टाइप का आता था पहले यहाँ पर, पर ये क्रोम है। ये शायद भाई आफ्टर मार्केट का काम है। यहाँ पर कुछ अपनी ऐसे हैंड ब्रेक है और ये अपना ग्लव बॉक्स हो गया, जो कि ये आउटर मार्केट का काम है ऊपर वाला, बट है नीचे ऐसे नॉर्मल है। और यहाँ पर आपको एसी यूनिट मिल जाती है, तो ये थोड़ी सी स्पेस कम आती है इसमें। बाकी अगर मैं सामने की बात करूँ तो यहाँ पर सब नॉर्मल है। और जो इसमें सबसे बड़े दो अपग्रेड जो मुझे लग रहे हैं पर्सनली बेस्ट, सबसे पहले तो भाई फ्रेमलेस मिल जाता है इसमें, auto R I R V M, जो कि भाई मतलब वो है फ्रेमलेस है, ऐसे नॉर्मली आपको फ्रेम आएगा तो इसमें फ्रेमलेस है। और ये ऑटो तो मिल ही गया, जो कि सबसे बड़ी कमी लगती थी आपको स्कॉर्पियन में। और बाकी भाई ventilated seats का ऑप्शन आ चुका है इसमें। तो अगर मैं वेंट्स पे जाऊँ तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो, सबसे पहले यहाँ पर आपको मिल गया ventilated seats का, तो आपको पुरानी में नहीं मिलेगा और ऐसे इसका सेट हो जाता है। तो मतलब ये डिजिटल है, इसमें कोई मैनुअल बटन नहीं दिया गया, जैसे कि यहाँ पर साइड में भी आता है तो इसमें मैनुअल बटन्स नहीं दिए हुए, तो ये डिजिटल मतलब अपग्रेड कर दिया, ऐसे कोई सच बटन वटन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी और सीट्स चेंज कर दी अपनी ventilated seats वाली। तो भाई अगर मैं ग्लव बॉक्स की बात करूँ तो ये अपना नॉर्मल है। और अगर इसकी अपग्रेड की बात बताऊँ तो मैं तो महिंद्रा ने इसमें क्या अपग्रेड करा है कि इसमें पहले महिंद्रा में ना यहाँ पर ना थोड़ा सा ना गैप मिलती थी और ये बाहर की तरफ आता था तो फिट एंड फिनिश में दिक्कत थी, तो अब इसमें वो रिजॉल्व कर दी गई है और ये अपना प्रॉपरली क्लोज हो जाता है। और अगर मैं साइड की बात बताऊँ तो जैसे महिंद्रा में ना बहुत लोगों ने ना सारी चीज़ें बता दी कि ये चेंज हो गया, ये चेंज हो गया, बट भाई मैंने इसमें कमियाँ भी बताई हैं और अपग्रेड भी बताया, तो इसमें ये चीज़ भी अपग्रेड हुई है। जैसे मैं डाल दूँगा स्क्रीन पे, पुरानी स्कॉर्पियन में यहाँ पर एन के नीचे ये जो स्कॉर्पियन है इसमें एन में रेड नहीं आता था, उसमें नॉर्मल जो स्कॉर्पियो का कलर है उसमें ही आता था, बस पीछे बेसिंग में आता था एन में रेड। तो इसमें यहाँ पर भी बेसिंग में एन में रेड कर दिया है। और एक बार मैं बूट में भी चलता हूँ, उसमें भी आपको दिखाऊंगा उसमें क्या कम करा है। तो यहाँ पर सब आपको नॉर्मल मिलता है, यहाँ पर आपको मिरर नहीं मिलेगा, मिरर हटा दिया।
और लेफ़्ट साइड में आपको सेम मिरर मिल जाता है। एक बार मैं चेक कर लूँगा, शायद इसमें मिरर नहीं आता इस साइड, तो वो चीज़ है। और आपको नॉर्मली ग्रैब हैंडल्स और <laughs> सनरूफ तो अपनी बड़ी मिलेगी, सेम सनरूफ पुरानी वाली है। और ये ऑटोमेटिक ओपनर है, बस क्लोज़ नहीं होता। तो एक बार भाई मैं पीछे चलता हूँ और कुछ ऐसे आपको ट्वेल्व स्पीकर सेटअप मिल जाते हैं। सारी चीज़ें पुरानी है SCORPIO N में। एक बार पीछे चलते हैं, पीछे से देखते हैं। पीछे आऊँ तो यहाँ पर आपको सब नॉर्मल मिल जाएगा, ऐसे बॉटल होल्डर मिल जाएगा नॉर्मल, ये ग्लॉस फिनिश में, और ये अभी भी ग्लॉस फिनिश में नहीं आता पुराने वजह से। अगर मैं अंदर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको लेग सपोर्ट तो मिल ही जाएगा सीट में पहले की तरह। बाकी इसमें अगर मैं छोटी सी बताऊँ तो ये पहले कपड़ा अलग आता था, ये वाला मैं डाल दूंगा एक बार इसकी फ़ोटो, और वे अलग आ गया, मतलब सेम है कपड़ा तो नॉर्मल होते रहते हैं चेंज, उसकी तो इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है। और सेम यहाँ पर भी आपको नॉर्मल ही है। बाकी भाई पीछे से सब नॉर्मल है, ये आपको ऐसे लाइट मिल जाएगी एलईडी, सामने भी आपको एलईडी लाइट्स मिल जाएगी। यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल हो गया और ये कोट हैंडल का भी हो गया। बाकी सेम ऐसी नॉर्मल सी आर्म रेस्ट आ जाती है आपको, विद दो, दो आपको मिल जाएंगे कप होल्डर। और ऐसे पीछे आ जाते हैं, पीछे आपको ventilated सीट नहीं मिलेंगी, आगे बस दो ही ventilated सीट्स हैं। और ये आपकी बैजिंग हो गई पीपीएफ की, जो कि उन्होंने करवा रखी है। तो भाई लाइट भी इसकी नॉर्मल ही है, अब तो आउटर मार्केट काफ़ी ऑप्शन आ गया लाइट्स के भी। तो अब मैं पीछे बूट में आ जाता हूँ और मैं दिखाता हूँ इसमें क्या चेंज है। तो भाई ऐसे देखने में तो आपको कुछ नहीं पता चलेगा, पर जिसके पास पुरानी एक बार उसकी नज़र चली जाए तो भाई यहाँ पर ना जैसे सिल्वर फिनिश में आता है ऐसे ही ग्लॉस नहीं आता, पर ये सिल्वर फिनिश में आता था पहले, अब ये भी हटा दिया, जैसे कि मैंने डोर हैंडल्स में दिखाया आगे, एक बार दोबारा चेक कराता हूँ। तो भाई ऐसे सिल्वर फिनिश में आता था, तो अब तो नहीं आता ये। बाकी सीट्स आपको नॉर्मली है, यहाँ पर ऐसे हैंडल्स मिल जाएंगे साइड में, और ये नॉर्मली ऐसे ही पुल करके क्लोज़ होती है, और आगे वाली भी ऐसे पुल करके ही क्लोज़ होती है। तो भाई ये कुछ इसमें मेजर अपग्रेड्स आई हैं। और अगर मैं बताऊं कि इसमें कमी क्या करी है तो भाई यही करा है, एक तो ये कर दिया और एक रिक्वेस्ट सेंसर, चलो ये तो नॉर्मल ही है, पर रिक्वेस्ट सेंसर हटा दिया भाई, तो पता नहीं चिप्स शॉर्टेज की वजह से हटाया, पता नहीं महिंद्रा का है जो भी है, बस यही चीज़ें डिग्रेड हुई हैं, बाकी इंक्रीज़ ज़्यादा हुई है। तो ठीक है, वैल्यू फॉर मनी तो है ही भाई ये वेरिएंट। एक बार मैं प्राइस भी डाल दूँगा। और पावर स्पेक्स में भी तो भाई ये काफ़ी 200 बी एच पी आती है इस गाड़ी में, तो काफ़ी मज़ा आ रहा था। तो एक बार मैं इसकी पावर स्पेक्स भी आपकी स्क्रीन पर आ रही होगी। तो काफ़ी मज़ेदार व्हीकल है, चलाने में काफ़ी मज़ा आता है, काफ़ी स्मूथ इंजन है। तो भाई बस इसे मज़ा आता है, इसका एक्सीलेटर पेडल प्रेस करो और फिर इसे उड़ाते चले जाओ, बस यही है। और ऐसी भी तो है हम है ही हमारी। बाकी भाई वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तब तक के लिए बाय बाय।